फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल कमल नंदलाल पर, यूट्यूब, फेसबुक और IGTV network पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्वप्न शास्त्र स्पेशल सीरीज के अंतर्गत स्वप्न शास्त्र, सपनों का संसार, Dream Interpretation, या यूं कहूं मैं ड्रीम एनालिसिस। और सरल भाषा में कहा जाए तो सपनों की उधेड़ बुन को खोलना, उसे सुलझाना, इस पहेली को, इसे कहते हैं स्वप्न शास्त्र। आज हम स्वप्न शास्त्र में बहुत ही खास विषय पर चर्चा कर रहे हैं, उल्लू पे। बहुत सारे व्यंग भी हैं उल्लू पे कि उल्लू हो क्या। कई लोग पंजाबी में उल्लू के पट्ठे बोल देते हैं, लेकिन उसे बुरा नहीं मानना चाहिए। उल्लू लक्ष्मी का वाहन है और उल्लू का पट्ठा जो होता है, पट्ठे का मतलब होता है बच्चा, उसका मतलब है धनवान। सही सुन रहे हैं आप। हालांकि कुछ इसके मतलब बेवकूफ़ भी नजर आते हैं। रात्रि का प्राणी है उल्लू, है ना। और आज हम जानेंगे कि सपने में उल्लू को देखना शुभ है या अशुभ है। आइए इस बारे में जानते हैं। देखिए, स्वप्न शास्त्र में सपनों का गहराई से अध्ययन किया जाता है, क्योंकि हर सपने का एक निश्चित अर्थ जरूर होता है। साथ ही ये भविष्य का आईना भी माने जाते हैं। मान्यता है कि सपने व्यक्ति को भविष्य में घटित होने वाली घटनाओं का संकेत भी देते हैं। अक्सर लोगों के सपने में कुछ अजीबोगरीब चीज़ें दिखाई देती हैं। कई बार ऐसी चीज़ें भी दिखाई देती हैं जिससे लोग डर जाते हैं। हालांकि ऐसे सपने आपको भविष्य में शुभ फल देते हैं। कुछ लोग सपने में उल्लू को भी देखते हैं, है ना। तो आइए जानते हैं कि सपने में उल्लू का दिखाई देना शुभ है या फिर अशुभ। आइए इस बारे में जानते हैं। देखिए, सपने में उल्लू का देखना शुभ और अशुभ दोनों तरीके के संकेत देता है। सपने में उल्लू को पकड़ना शुभ संकेत है, जिसका अर्थ है सारे रुके हुए काम अब बनने लगेंगे। सपने में उल्लू को मारना या उसका शिकार करना अशुभ संकेत है। सपने में उल्लू को मारना या उसका शिकार करने का अर्थ है धनहानि के योग हैं। सपने में उल्लू को मारना या उसका शिकार करने का अर्थ है कि दुश्मन नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। सपने में उल्लू का आप पर हमला कर देना यह अशुभ संकेत माना जाता है, जिसका अर्थ है दोस्त ही नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। सपने में सफेद उल्लू का देखना शुभ संकेत है, जिसका अर्थ है जीवन से निराशा और अवसाद समाप्त होंगे। सफेद उल्लू लक्ष्मी का वाहन माना जाता है। सपने में उल्लू पर देवी लक्ष्मी को बैठा देखना बहुत लाभदायक और फायदेमंद माना जाता है। सपने में उल्लू पर देवी लक्ष्मी को बैठे देखने का अर्थ है कि स्वयं लक्ष्मी आपके घर विराजमान होंगी।
सपने में उल्लू पर देवी लक्ष्मी को बैठे दिखाई देने का अर्थ एक और है, वो है कि व्यवसाय में बेहिसाब फायदा होगा। सपने में उल्लू पर बैठी देवी लक्ष्मी को देखने का अर्थ है नौकरी में बड़ा इंक्रीमेंट मिल सकता है। सपने में उल्लू की पीठ देखना शुभ संकेत है, जिसका अर्थ है उधार दिए हुए पैसे वापस मिलेंगे। सपने में उल्लू की पीठ देखना धनदायक संकेत है, जिसका अर्थ है अचानक से धन प्राप्त होगा। सपने में मरा हुआ उल्लू देखना अशुभ संकेत है, जिसका अर्थ है आर्थिक नुकसान झेलना पड़ेगा। सपने में मरा उल्लू देखने का एक और अर्थ है ये नुकसान का संकेत है, जिसका अर्थ है बिजनेस में घाटा हो सकता है। सपने में उल्लू का कंधे पर बैठना शुभ संकेत है, जिसका अर्थ है आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी। सपने में उल्लू का कंधे पर बैठना धनदायक संकेत है, जिसका अर्थ है किए गए निवेश से अच्छे रिटर्न मिलेंगे। सपने में उल्लू को रोते हुए देखना अशुभ संकेत है, जिसका अर्थ है तगड़ा आर्थिक नुकसान होने वाला है। सपने में उल्लू का घोंसला देखना हानिकारक संकेत है, जिसका अर्थ है घर में कोई गंभीर रूप से बीमार पड़ने वाला है। सपने में उल्लू को पिंजरे में कैद देखना सकारात्मक संकेत है, जिसका अर्थ है घर में सुख शांति रहेगी। सपने में उल्लू को पिंजरे में कैद देखने का एक और अर्थ है, वो शुभ संकेत है, जिसका अर्थ है पारिवारिक माहौल अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, आज हमने उल्लू की बात देखी और ये देखा कि उल्लू को ज़्यादातर लोग अशुभ मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सपने में उल्लू का दिखाई देना शुभ और अशुभ दोनों तरीके के संकेत देता है। तो ऐसे ही एपिसोड्स लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।